स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करेंगे वो है axita Cotton Ltd. ये एक टेक्सटाइल सेक्टर कंपनी जिसने दो दिन के अंदर इन्वेस्टरों का जो है अभी 40% पैसा डुबो दिया है। जी हाँ, दो दिन के अंदर अंदर 40% जो पैसा है वो डूब चुका है, क्योंकि दो दिन में शेयर 40% टूट चुका है। बीस बीस परसेंट के स्टॉक में एलसी लगते नजर आए हैं। एक राहत की बात आपको बता दें, कल के दिन भी स्टॉक में एलसी लगेगा, बट एलसी 20% के नहीं, हमें 10% का देखने को मिलेगा। तो ये एक राहत वाली बात रहेगी, क्योंकि भी इन्वेस्टर जो ना भी शेयर को लेकर फंस चुके हैं बुरी तरीके से, और ऐसे में इंडिविजुअल जो इन्वेस्टर्स है वो कंपनी को नोटिस सॉरी मेल भेज रही हैं कि अचानक से ये जो प्राइस मूवमेंट हमें देखने को मिला है 28 तारीख को, ये क्यों हुआ है। इसके ऊपर कंपनी ने बहुत ही साफ तरीके से जो है अभी क्लेरिफिकेशन दिया है। क्या क्लेरिफिकेशन दिया है आपको डिटेल में बताते हैं। कंपनी का मानना है कि ये जो प्राइस के अंदर मूवमेंट हुआ है या फिर एकदम सडनली जो टूटा है स्टॉक, इनके पीछे आप देखोगे क्वार्टर फोर के आंकड़े जो आए हैं हमारे ख़राब बातें नजर आए हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब आए हैं। आपने देखे भी होंगे भी quarter year on year basis पर काफ़ी ज़्यादा ख़राब बातें नजर आई हैं। तो ये हो सकता है। दूसरा आप देखोगे हमारा जो प्रमोटर है या फिर प्रमोटर ग्रुप है या फिर कंपनी के किसी एम्प्लॉयज़ ने किसी ने भी जो है अभी स्टॉक के अंदर न तो कोई बाय सेलिंग की है जिसकी वजह से स्टॉक में एक गिरावट आई हो। तो ये सारा का सारा जो करा धरा है वो इन्होंने बाजार का बता दिया, अभी बाजार की वजह से ही जो ना भी ये सब कुछ हुआ। या फिर इन्होंने ये भी बोल दिया है कि हम नए कोई एडवर्टाइजमेंट के थ्रू जो ना भी हमारे कंपनी के शेयर प्राइस को जो ना भी इम्प्रूव कर रहे थे, तो इनके द्वारा जो ना भी ये क्लेरिफिकेशन दिया गया है। तो चलिए एक जो नोटिस भेजा है कंपनी ने वो आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कल के दिन 1 मई को ये नोटिस हमें देखने को मिला था, जिसके अंदर जो कंपनी है वो हमें क्लेरिफिकेशन देते नजर आई है प्राइस के अंदर जो मूवमेंट हुआ है इन सबको लेकर। तो कंपनी का जो मानना है वो ये है कि यहाँ पर आप देखोगे जो ईमेल भेजे हैं उनका जो ना भी reveal that promoter and promoter group are involved in such activities, we would like to clarify as follow। तो यहाँ पर आप देखोगे financial result for the year 2022-23 are in fact improved as compare to 2021 to 222। तो यहाँ से हमें जो ना भी ये देखने को मिला है कि 2022 के जो रिजल्ट्स हैं वो कंपेयर करके देखे किसके 2023 के रिजल्ट से, तो वहाँ पर जो ना भी काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिला कि रिजल्ट्स कैसे रहे हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। तो वो एक इनका जो ना भी कारण मानना हो सकता है। या फिर आप देखोगे भी जो प्रमोटर ग्रुप है या फिर प्रमोटर है इनके द्वारा कंपनी के अंदर जो ना भी none of the promoters promoters are group have been bought या sold the share of the company. तो इनका ये भी मानना कि हमने जो है अभी ना कोई शेयर बाय सेल किए हैं। वहीं आप देखोगे न किसी अदर एक्टिविटीज़ या फिर एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजमेंट के एक्टिविटीज़ डायरेक्टली और नॉर और directly nor we are concerned with other companies as quoted in various email from individual. तो इनका ये मानना है भाई, यहाँ पर आप लोग ये नोटिस जो है डिटेल में पढ़ सकते हो कि कंपनी के जो प्रमोटर है, प्रमोटर ग्रुप इन सब के अंदर इन्वॉल्व नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ बाजार की वजह से हुआ। तो चलिए आपको दिखाते हैं क्या है मेन रीजन। तो यहाँ पर आप देखोगे दो दिन में जो इन्वेस्टर है वो यहाँ पर बर्बाद हो चुके हैं बुरे तरीके से। जो ऊपर के लेवल से स्टॉक में फंसे ना उनको हैवी लॉस हुआ अभी दो दिन के अंदर। और कल लगने वाला है दस परसेंट का स्टॉक में एलसी, यहाँ कल भी स्टॉक दस परसेंट टूटेगा। ऐसे में शेयर सेल नहीं हो रहे हैं, पब्लिक के सवाल आ रहे हैं। तो इन सबको लेकर मैंने आपको एक ही बात बोली है, आप लोगों को अब इकट्ठा होकर जो ना अभी एक यूनिटी बनानी पड़ेगी, यानी कि यहाँ पर आप लोग इकट्ठा होकर जो ना अभी इस शेयर को गिरने से बचा सकते हो। कैसे कि सभी के सभी जितने भी सेलिंग ऑर्डर स्टॉक के ऊपर आ रहे हैं ये सभी हटने चाहिए, ठीक है। सभी को जो ना अभी अभी तो स्टॉक के अंदर होल्डिंग बनाने के सिवाय आपके पास कोई इलाज नहीं है। अगर सेल होता तो सेल करके सभी निकल जाते, बट सेल ही नहीं हो रहा है। अगर सेलिंग के लिए जाओगे तो स्टॉक के ऊपर और सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा, जिससे शेयर और ज़्यादा टूटेगा। भाई ये एलसी खुलने का नाम ही नहीं लेगा। यहाँ से मैंने आपको क्या बोला, ऊपर के अलावा स्टॉक जो है पचास परसेंट तक टूट सकता है, तो पचास परसेंट तो शेयर कल ही टूट जाएगा, क्योंकि दो दिन में फोर्टी परसेंट टूटा है, कल के दिन दस परसेंट का इसके अंदर एलसी लगेगा, यानी कि पचास परसेंट टूट जाएगा तीन दिन के अंदर अंदर। और इतने तो इसने रिटर्न भी निकाल कर नहीं दिए होंगे तीन दिन के अंदर। यहाँ पर जो स्टॉक में गिरावट हो रही है ना, ये लगने वाली वॉल्यूम के वजह से स्टॉक के अंदर ये पंप बना था, यहाँ से पंप एंड डंप वाला शेयर है। अब जो है ऊपर के लेवल से स्टॉक को डंप किया जा रहा है, और ठीक उसी दिन स्टॉक के अंदर एलसी लगाया गया जिस दिन क्वार्टर फोर के नंबर आने थे। पता था क्वार्टर फोर खराब आएंगे, उसका जो सारा का सारा जो कारण रहेगा ना वो उसके ऊपर पड़ जाएगा, ठीक है। यानी कि कितना भी कसूर है वो सारा क्वार्टर रिजल्ट्स के ऊपर पड़ जाएगा, क्वार्टर रिजल्ट्स खराब आए इसी चलते स्टॉकों में गिरावट आई है। तो यहाँ पर जो ना अभी एक बिग ऑपरेटर गेम था जिसके अंदर पब्लिक ट्रैप हो चुकी है। तो चलिए भी आपको दिखाते हैं, कल के लिए भी एक बड़ा सेल ऑर्डर आया है, वो भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे axita Cotton के अंदर हमें जो एलसी लगते नजर आए हैं, इन सब के चलते आप देखोगे स्टॉक में एक और बड़ा सेल ऑर्डर हमें देखने को मिला है, जो कि कल के लिए एएमओ लगा है ग्यारह लाख पिचासी हज़ार आठ सौ छियानवे क्वांटिटी का, यानी कि कल फिर स्टॉक हमें जो ना अभी एलसी के अंदर लॉक होते हुए नजर आएगा। राहत वाली बात यह है कि दस परसेंट का एलसी अब जो है इसका कर दिया गया है। जी हाँ, इसकी जो लोअर सर्किट लिमिट है वो टेन परसेंट और अपर सर्किट लिमिट भी जो है अभी टेन परसेंट कर दी गई, यानी कि इसका जो प्राइस बैंड है वो टेन परसेंट से इंक्रीज और जो है डिक्रीज होते नजर आने वाला है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.